तो आज हम आपको बताएंगे कॉंपेटिशन कॉंपेडिशन कॉंपेडिशन कौन से होते हैं वर्ल लेवल पर जो कि आज से शुरू होगी है एक दिन और लगेगी तो इस बार देरो दून में हो रही है तो अब फ्यूचर में काफी जगा पर यह ड्रोन फेस्टिवल होंगे तो इसमें जो कॉंपेडिशन होते हैं तो इन्होंने अल्मोस्ट वर्ल ओवर जितने भी कॉंपेडिशन होते हैं वर्ल में ड्रोन के वो सारे इसमें कवर की हैं अल्मोस्ट तो काफी लोग मुझे पूछ रहे थे कि उनको कुछ समय नहीं है कि वो कैसे कैसे कॉंपेडिशन हैं रेसिंग के अलावा तो वो रेसिंग के अलावा जितने भी तीन-चार competition और थे वहाँ पर वो मैं पूरा बड़े असान लेंगुज में आपको बताऊंगा इसे होगा कि आपको future में पता लग जाएगे कैसे कैसे competitions के होते हैं वर्लोव और जो कि इंडिया में भी आप शुरू हो गए हैं और आगी होंगे तो जो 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 एंथियास्ट हैं ड्रोन competition में पाटिस्पेट करने के लिए तो उनको ये वीडियो देखना चाहिए पूरा तो आकि उनको पता लग जाए किस तरह के competitions में आप पाटिस्पेट कर सकते हैं फ्यूचर में अगर आप ड्रोन एंतुजियास्ट है या ड्रोन competition में पाटिस्पेट करना चाहते हैं तो सभी इवेंट्स बताऊंगा विद पूरे ग्राफिस अब को समझ आ जाएगा कैसे कैसे किस किस लेवल के कॉंपेटिशन होते हैं तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो तो आपको पसंद आएगा और अगर आप नहीं है चनल पर तो प्लीज सब्सक्राइब विगास दिस अड्रोन एक्स फरस्ट इंडियन चैनल यो तो फ्रेंद्स इस ड्रोन रेसिंग यह तो आपको सब को बत तो ऐसे डिजाइंज बना जाते हैं लग- Mythicals बना जाते हैं इनके थ्रू ओपको फ्रोन को पास्त करवाना होता है और यह होती है र्इस कि जीता हुई है जो कि इन सब आपस्टिकल्स को भीना टच किया भीना क्रैश किया ड्रोन को सबसे पहले निकाल लेता है तो यह होगी ड्रोन रेसिंग यह सबसे सिंपलस्ट competition है तो अब आपको दाते हैं दूसरा competition जो होता है maximum take-off weight challenge इसमें क्या होता है इसमें ड्रोन के वेट को एक तो उठाने की शमता मतलब capacity to handle the weight वो पता लगता है उसके बाद रूटेंडम वेट पकड़ा जेते हैं आपके ड्रोन में लगा देते हैं उसके बाद आपको कहा जाता है कि यह देख रहे हैं ऐसा box उसमें आपका skill काउंट होगा कि एक तो वेट उठाना है अपने ड्रोन से और फिर इस box में गेरना है जो जितने बिल्कुल सेंटर में गेरेगा एक किलोमेटर की मिनिम्म लेमिट है आपको ड्रोन उडाना ही है उसको ऐसे नहीं है कि बॉक्स अभी आया नहीं और आपने 100 मीटर उडाया ड्रोन और नीचे फैंक दिया वेट को कम से कम एक किलोमेटर वेट उठाकर ड्रोन को उडाना है औ मैक्सम टेक ओफ वेट चैलेंज इसके बाद तीसरा कॉंपटिशन जो है वो बैसिकली मैडिसन से लेकर है इन्होंने इन्होंने इंडियन नाम दिया है इंडियन यह हो रहा है स्ट्रेम होँआ पर धन्वंतरी कॉंपटिशन उन्हों का इसमें बैसिकली क्या करेंगे कि एक फूचर में ऐसी चीजें होने वाली इंडियम है तो उसका स्किल देखने के लिए एक सैंपल जिसमें मैडिसन वगारा होती है 200 ग्राम के असपास का उसका वेट रहता है वो इसमें आप डाल देते हैं तो होता गया है इसमें आपको यह जो सैंपल होता है यह काफी डेलिके कर जाएगा अंदर तो अगर आपने स्पेलेश की तो इसमें देखना क्यानों ने कि सबसे कम कौन वह जो ड्रोन फ्लायर या ड्रोन पारेट होगा जिसका ड्रोन सबसे कम उसको मलब गेरे हुए सैंपल को डेलिकेट और विना कोई नुकसान पहुंचाए हुए जो सबसे पहले सबसे कम टाइम और सबसे बढ़िया विदावड डेमेश पहुंचेगा वह जीतेगा तो यह है मैडिसन का कॉंपेटिशन धन्वंत्री इन्हों नाम दे दिये तो बैसिकली यह इसमें आपका स्किल टेस्ट होगा कि कितने स्मूद्ली आफ लाइग करते हैं उसके बाद एक कॉंपेटिशन आता है फ्लाइंग आइस इसमें यह होता है कि इसमें आपको कुछ नहीं करना इसमें आपको ड्रोन उडाना है पर इसमें आपका पता लगेगा इसमें आपको ड्रोन का बहुत महतब है कैमरे का कितना एकुरेटली आपको वह कैमरा स्टेब है जैसे ही आफे ड्रोन ऊपर ले जाएंगे तब वो कवर हटा दिया जाएगा तो फिर आपने ड्रोन के थिरू वो पहचानने है तो जो maximum number of objects को पहचान लेगा दूर से अपने aerial shots के थिरू aerial eyes के थिरू मतलब द्रोन के थिरू वो जी देगा और लास्ट है UAV image analysis इसमें basically आपको five different images will be given to the participants but you need to get their own left along with the software any open source can be used तो इसमें आपका knowledge का test होगा friends UAV image analysis में इसमें आपको drone से related images provide की जाएंगी कुछ और फिर वो image देखके आपको बताना है कि drone की उसमें क्या utility रही और उसका क्या application part है मतलब उसको आपको पूरा detail में बताना है एक paragraph के अंदर उसके बारे में लिखना है तो जो इस चीज में सबसे जादा output निकालेगा जो भी image दी गई है उसमें से वो भी नरोगा तो इसमें drone का आपका नॉलेज जना जाएगा कि आपको drone image से क्या-क्या उसमें पता लग रहा है कि जैसे कोई surveillance की image आपको मिल गई है तो आपने उसमें देखना होगा कि कहां-कहां पर damage दिखा रहा है drone और अप्रॉक्सिमेटली हाइड उसकी आप बता दें कि साइट पे इसने ऐसे ऐसे लिया होगा शॉर्ट और ऐसे ऐसे information मिल रहे हैं तो यहीं है पांच तरह के competitions जो की वर्ल्ड ओवर होते हैं तो फ्रेंज यह थे पांच तरह के इवेंट्स जो वर्ल्ड ओवर किये जाते हैं चारों तरफ competition में यही बैसिकली इन्हों को फॉलो किया था इन्हों भी बाहर के कैसे कैसे कुछ भी question आपका दिमाग में related to drone you can write in the comment box and in my session question on the session I'll take your definitely take your comment मैं हरे comment मटता हूँ हरे comment का video बनाता हूँ क्योंकि हफते में मेरे तीन दो या तीन वीडियो उनी के ओपर बेस्ट होते हैं तो प्लीज आप comment box भरिए जो भी आपके को मेरे दिमाग में लिखिए और मैं आपका असर करूंगा आपको पसंद आगा वीडियो वीडियो सो ड्रोन टेक डॉक्टर को बड़ा चनल में आई और हैप कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और बड़ा चनल में आई थैंक्यू जाए माता दिए